हेलो, आज हम बात करेंगे mri स्कैन की। mri स्कैन क्या है? mri, जिसे magnetic resonance imaging भी कहा जाता है, यह एक खास किस्म की इमेजिंग टेक्निक है जिसमें मैग्नेटिक वेव्स की सहायता से शरीर के अंदर के ऑर्गन्स का फोटो लिया जाता है। यह टेस्ट क्यों किया जाता है? सिर के mri की ज़रूरत पड़ती है यदि पेशेंट को ब्रेन की कोई बीमारी है, जैसे brain aneurysm, brain tumour etcetera. छाती के mri की ज़रूरत होती है यदि पेशेंट के हार्ट को देखने की ज़रूरत हो, उसके वेल्व्स की कंडीशन को जानने की ज़रूरत हो या फिर उसकी कोरोनरी आर्टरी में ब्लॉकेज हो गई हो। छाती के mri से हम लंग्स का कंडीशन भी जान सकते हैं, उसमें कोई ट्यूमर तो नहीं हो गया है, कहीं इन्फेक्शन या एब्सेस तो नहीं है, इस सब के विषय में जानकारी हमें मिल सकती है। पेट के mri से हम जान सकते हैं कि liver, gall bladder, pancreas, kidney इत्यादि का क्या स्टेटस है। पेल्विस के mri से हम यूरिनरी ब्लैडर और यूट्रस, ओवरीज इत्यादि के बारे में जान सकते हैं। हड्डियों के mri से हम बोन ट्यूमर के बारे में जान सकते हैं। जॉइंट्स के mri में हम आर्थराइटिस और डिसलोकेशन, कार्टिलेज की चेंजेस एटसेट्रा के बारे में जान सकते हैं। यह टेस्ट कैसे किया जाता है? इस टेस्ट के लिए पेशेंट को कपड़े निकालने के लिए कहा जाता है। इसके अलावा कोई भी मेटल ऑब्जेक्ट जैसे घड़ी, चेन, ज्वेलरी एटसेट्रा भी निकलवा दिए जाते हैं। पेशेंट को एक गाउन पहना दिया जाता है और एक टेबल पे लटा दिया जाता है। यह टेबल mri स्कैनर मशीन के अंदर चला जाता है, जो कि एक टनल जैसा होता है। पेशेंट को mri करते समय एकदम स्टिल रहना चाहिए। पेशेंट को कुछ आवाज़ें सुनाई दे सकती हैं mri होते हुए। क्या इस टेस्ट से पहले कोई खास इंस्ट्रक्शन दिया जाता है? यदि पेशेंट ने पेसमेकर डलवाया है या उसकी हड्डियों में कोई नेल डला है या उसके दांतों में चांदी की फिलिंग है या उसने कोई टैटू बनवाया हो, तो इस सब की जानकारी डॉक्टर को पहले से दे देनी चाहिए। क्या इस टेस्ट में दर्द का अनुभव होता है? आमतौर पे इस टेस्ट में किसी किस्म का दर्द का अनुभव नहीं होता, लेकिन यदि कंट्रास्ट की आवश्यकता हो तो कंट्रास्ट आईवी दिया जाता है, जिसके समय थोड़ी दर्द महसूस हो सकती है।
इस टेस्ट के करने में कितना समय लगता है? यह एक लंबा टेस्ट है और इसके करने में 30 मिनट से लेकर 60 मिनट तक लग सकते हैं। ओपन MRI क्या होता है? यदि पेशेंट को एपिलेप्सी हो या क्लॉस्ट्रोफोबिया हो, जिसकी वजह से वह बंद जगहों में ज़्यादा देर तक नहीं रह सकता, तो ओपन MRI किया जाता है। यह MRI एक ओपन mRI स्कैनर में किया जाता है और इसमें टनल के जैसा mRI स्कैनर नहीं रहता।